मैं डॉक्टर PARAMJEET SINGH, सह आचार्य भौतिक शास्त्र, MSJ college Bharatpur. आज के हमारे इस तीसरे lecture BSc part second paper second mathematical physics and special theory of relativity के पेपर के curvilinear coordinates के चैप्टर के third article divergence of a vector field के बारे में हम पढ़ेंगे। किसी सदिश क्षेत्र का Divergence सदिश क्षेत्र में किसी बिंदु पर लिए गए आयतन अल्पांश पर प्रति एकांक आयतन निर्गत फ्लक्स के रूप में परिभाषित किया जाता है। चित्र में हमने एक समांतर षटफलक दर्शाया है जो कि अल्पांश भुजाओं H1 du1, H2 du2 तथा H3 du3 से निर्मित है। सदिश क्षेत्र के किसी बिंदु P पर जहां सदिश क्षेत्र का मान A vector है, उस बिंदु पर परिभाषा से A के Divergence का मान डेल डॉट A द्वारा व्यक्त किया जाता है तथा इसे हम limit d tau tending to 0 1 upon d tau integral A dot ds के द्वारा परिभाषित करते हैं, जहां surface integral A dot ds लिए गए समांतर षटफलक के संपूर्ण पृष्ठ पर सदिश क्षेत्र A vector के फ्लक्स का मान है तथा d tau समांतर षटफलक का आयतन है जो कि ds1, ds2 व ds3 के गुणनफल द्वारा व्यक्त किया जाता है, जिसका मान h1, h2, h3, du1, du2, du3 के मान के बराबर होगा। बिंदु P का स्थिति सदिश A vector equal to OP vector equal to E1 cap A1 plus E2 cap A2 plus E3 cap A3 द्वारा व्यक्त किया गया है, जहां E1 cap, E2 cap, E3 cap U1, U2 तथा U3 वक्र रेखाओं की दिशाओं में एकांक सदिश हैं तथा A1, A2 व A3 क्रमशः U1, U2 व U3 वक्र रेखाओं के अनुदिश सदिश क्षेत्र A vector के मान हैं। संपूर्ण बंद पृष्ठ पर सदिश क्षेत्र का पृष्ठीय समाकलन ज्ञात करने के लिए पहले हम u1, u2 तथा u3 वक्रों के मध्य बिंदुओं पर सदिश क्षेत्र के घटकों के मान ज्ञात करते हैं, जो कि फलक ABFE के मध्य बिंदु पर सदिश क्षेत्र के u1 घटक के रूप में व्यक्त किया गया है, जिसका मान A1 plus 1 upon h1 del A1 upon del U1 into H1 du1 upon 2 के द्वारा दर्शाया जाता है, जहां del A1 upon H1 del U1 U1 वक्र के अनुदिश A1 vector के परिवर्तन की दर है। इसी प्रकार U1 वक्र पर स्थित दूसरे फलक OCGD के मध्य बिंदु पर सदिश क्षेत्र का U1 घटक A1 minus 1 upon H1 into del A1 upon del U1 into H2 du1 upon 2 द्वारा व्यक्त किया जाता है। इस समीकरण में यहाँ ऋण चिन्ह का उपयोग इसलिए किया गया है क्योंकि जो पृष्ठ OCGD है वह -u1 वक्र पर स्थित है। इस प्रकार समांतर षटफलक से u1 वक्र के अनुदिश निर्गत फ्लक्स का परिणामी मान phi 1 equal to उपरोक्त दोनों समीकरण जो हमने अभी व्यक्त की हैं उनके रिजल्टेंट मान के बराबर होगा, जहां प्रथम पृष्ठ से निर्गत फ्लक्स को धनात्मक तथा द्वितीय पृष्ठ के निर्गत फ्लक्स को ऋणात्मक चिन्ह द्वारा व्यक्त किया गया है, क्योंकि फलक OCGD के अभिलंब दिशा -u1 वक्र के अनुदिश होगी, जिस दिशा में फ्लक्स का मान निर्गत होगा, इस कारण से उसे ऋणात्मक लिया गया है। उपरोक्त दोनों मानों का परिणामी मान हमें इस प्रकार phi 1 equal to del A1 upon del U1 H2 H3 du1 du2 du3 द्वारा दिया जाता है। इसी प्रकार हम समांतर षटफलक के U2 व U3 वक्रों पर स्थित फलकों से निर्गत परिणामी फ्लक्स को भी हम व्यक्त कर सकते हैं, जिनका कि मान phi 2 तथा phi 3 के द्वारा उपरोक्त दो समीकरणों में दर्शाया गया है। यह मान ज्ञात होने के पश्चात हम समांतर षटफलक से निर्गत कुल परिणामी फ्लक्स फाई का मान सभी छह फलकों पर निर्गत फ्लक्सों के मान ज्ञात करके उनके योग द्वारा प्राप्त कर सकते हैं, जो कि हमें phi equal to surface integral A dot dA equal to phi 1 plus phi 2 plus phi 3 के मान द्वारा दिया जाता है, जो कि del over del u1 into A1 H2 H3 plus del over del u2 into A2 H3 H1 plus del over del u3 A3 H1 H2 in bracketed term and multiplied with du1 du2 du3। अब हम Divergence की परिभाषा से, जो कि हमने समीकरण 1.22 में व्यक्त की है, उसमें हम समीकरण 1.23 द्वारा समांतर षटफलक के अल्पांश आयतन d tau तथा समीकरण 1.28 द्वारा प्राप्त निर्गत फ्लक्स फाई के मानों को रखकर सदिश क्षेत्र में किसी बिंदु P, जहां सदिश क्षेत्र का मान A vector है, के Divergence को प्राप्त कर सकते हैं, जो कि divergence of A equal to del dot A equal to 1 upon H1 H2 H3 du1 du3 du2 du3 and in bracket del over del u1 of A1 H2 H3 plus del over del u2 into A2 H3 H1 plus del over del u3 into A3 H1 H2 in bracket and multiplied with du1 du2 du3 And this comes out to be equal to, after cancelling du1, du2, du3 terms in denominator and in numerator, then the final value of the divergence of A vector comes out to be 1 upon h1, h2, h3 into del over del u1 into a1 h2 h3 plus del over del u2 into a2 h3 h1 plus del over del u3 into h3 h1 h2। आगामी लेक्चर्स में हम इस डाइवर्जेंस ए का मान लांबिक वक्ररेखी निर्देशांकों जैसे कार्तीय निर्देश तंत्र, बेलनाकार निर्देश तंत्र तथा गोलीय निर्देश तंत्र में इस समीकरण का उपयोग करके प्राप्त करेंगे। ये जो समीकरण है यह जनरल curvilinear coordinates में हमें ए वेक्टर के डाइवर्जेंस का मान प्रदान करता है। धन्यवाद।